अब दुकान वाले ओं क्या मालूं कि हमरी दुकनियां भगवाने घूम रहें भिकमंगा बनके जज साहब जो ब्रिंदा बन वाले थे वो क्यों बिरक्त हो गए पत्नी ने कहा कि अरे भाई चलो एक एक केवट की गवाही देने के लिए भगवान गवाह बनके चले गए थे कोट में केवट ने सेठ का रूपिया लोटा दिया था रूपिया लेने के बाद भी सेठ ने कोट में केस कर दिया कि इस केवट ने मेरा पैसा नहीं लोटाया जद साहब ने केवट से पूछा कि तुम ने रूपिया लोटाया तो वहाँ पर कौन था केवट बुला तीन लोग थे कौन? सेठ जी, मैं और मेरे राम जी थे मेरे रगुनाज जी थे वहाँ पर, जद समझाओ रगुनाज जी नाम का कोई आदमी होगा अगली तारिक पर रगुनाज जी के आने का गवाही देने के लिए संबन भिजवा दिया जद साहब ने अब कोट का संतरी पहुचा गाओं में, केवट जी गाओं में रगुनाज जी कहा है, रगुनाज जी कहा है रगुनाज जी हो तब न मिले एक आदमी ने कहा देखो रगुनाज नाम का आदमी तो नहीं है रगुनाज जी का मंदीर एक है जहां केवट रहता है मंदिर के बाहर पुजारी जी बैठे थे संत्री ने पूछा कि रगुनात यहीं रहता है क्या पुजारी जी बुले हाँ भीतर रहते हैं यह पकड़ो उसके नाम का संबन है इतने तारीकों गवाही देने पहुंचेगा कोट में अब पंडी जी सोचे ज बोले प्रभू आज तक आपके लिए मिठाई आया आज तक आपके लिए आभूशन आये आज तक आपके लिए वस्त्र आया पहली बार प्रभू आपके नाम का कोट से संबन आया है और बहुत विश्वास करके उस किवटन जज के सामने आपका नाम लिया होगा प्रभू उसका विश्वास तूटने मत दीजिएगा जिस दिन तारिक थी न उस दिन पंडिक जी सबसे सुन्दर कपड़ा ठाकुर्जी को पहिना है क्यों आज ठाकुर्जी कोट में पहुचेंगे तो भगवान सुन्दर लगने चाहिए भगवान फटा पुराना कपड़ा पहिने ला सेट को सजा हो गई केस तो समाप्त हो गया लेकिन जर्ज सहाब डिश्टर्ब हो गये सोचने लगे भई आज तक तो ऐसा कोई गवाह आया ही नहीं जो एक अही बार में केस को ही समाप्त कर दे कोट से निकल के अपने चिंबर में गए अक्केवट को बुला कर बिठाए बु जर्ज सहाब बोले कि जो रहुनात आये थे जी जी तो उनको लगा कि वो मंदिर बनवाए होंगे तो जर्ज सहाब बोले लेकिन तो गरीब लग रहे थे और लग नहीं रहा था कि मंदिर बनवाए होंगे केवट ने कहा प्रभू वो मंदिर बनवाने वाले रगुनात जी नहीं थे मंदिर के भीतर बैठने वाले रगुनात जी आये थे जज की मतिय हरा गई हो कापने लगा संत्री को बुला कर बुला शही सही बताना तुमने किसको संबन दिया था बुला सर माप करियेगा सर रगुनात नाम का आद में नहीं मिला रगुनात जी का मंदिर था मंदिर में पुजारी जी को देके चला आया था मैं तो जो आये थे वहीं पुजारी जी ये नहीं थे दूसरे थे जज को पूरी बात समझ में आ गए घर गया और दरवाजा बंद करके जज साहव रोने लगे पत्नी ने आ कर पूछा क्यों रो रहे हो पूरी बात बताए पत्नी ने कहा है इसमें रोने की कौन सी बात है आरे मान लो धोखे में ही दर्शन हुआ तुम तो भागे शाली हो तुमको दर्शन को मिला नाचना चाहिए बोले इसलिए नहीं रो रहा हूँ कि रामदी चले गए इसलिए नहीं रो रहा हूँ अरे कुर्शी पे बना जज मैं बैठा रहा जगदीष्ट खड़े समझाते रहे जिनकी अदालत में पूरी दुनिया जाकर खड़ी होती है आज उनको मैंने अपनी अदालत में खड़ा कराया ऐसा बैराग्य छड़ा हो जद सहाब को उसी समय रिजाइन दिये सब घर परिवार छोड़ कर चले गए ब्रिंदावन और ऐसा कहते हैं जब तक थे कभी बैठे नहीं ब्रिंदावन खड़े रहे लोग कहते थे बैठते क्यों नहीं आप बुले मेरी यही सजा है मैंने भगवान को अपनी अदालत में खड़ा करा के रखा था अब मैं भगवान के धानम में जब तक जीविते रहूँगा तब तक मैं खड़ा रहूँगा अब मैं बैठूँगा नहीं तक भगवान किसी रूप में आ सकते हैं माईबा आपकी आफ्था वैसी होनी चाहिए